अलो चिल्डरन आज अम लोग सिटिंग डॉक बनाने वाले हैं उसके लिए आपको एक मार्बल पेपर लगेगा और एक मार्कर पेन या स्केच पेन पहले आपको पेपर लेना है और उसके दो इक्वल पार्ट करना इस तरह से पर पर लिज्वाइन कीजिए और फोल किजिए उपन कीजिए फिसे जॉइंड कीजिए फोल कीजिए फिर गुमाईए यह जॉइंड कीजिए दोनों प्रॉपर ली अभी आपको ही रिखिए एक दो तीन चार चार इक्वल पार्ट मिले हैं अभी इसे आप ऐसे ट्रैंगल फोल्ड कीजिए इस तरह से अभी इसे आपको इस तरह से रखना है रखने के बाद एक ओर्णर ऐसे लिजिए ऐसे लिजिए फोल्ड कीजिए पहला ताकि आपको उपन करने में आसान हो फिर उपन कीजिए इसे इस तरह से ओपन करना है देखिए बरबर से इस तरह से यहां पर एक मार्किंग दिखाए देगा यह मार्किंग प्रॉपर मैच करन लाइन में दिखना चाहिए इस तरह से आना चाहिए ऐसे देखिए दिखाई दे रहा है ऐसे आना चाहिए इस तरह से प्रॉपर ली आना चाहिए अभी इसके हम लोग कान बनाएंगे कान बनाने के लिए यहां से आपको ऐसे फोल्ड करना है यह लाइन में यह दिख रहे हैं बिटम यह दिख रहे हैं आप लोगों को यह ऐसे कान बना दीजिए यह होगे इसका एक लेफ्ट वाला कान उसी तरह से राइट वाला कान बनाना है आपको इस तरह से यह हो गया रहाइट वाला कान और उसका तोड़ा सा यह आपको इस तरह से उपर कि तरफ मोंड़ा है। ऐ बन गया उसका फेज़ अब यह तरह बॉड़ी बनाना है । बाड़ी बाड़ना के लिए पहला फ्रेंड फोल्ड करेंगे और उसे बैक मिलेंगे इस तरह से इतना लेजी आप यहां से यहां तक ऐसे ऐसे आप फोल्ड कीजिए फ्रेंड फोल्ड कीजिए पहला फ्रेंड फोल्ड करने के बाद उसे बैक फोल्ड करना है उसी को जो आपने फ्रेंड फोल्ड किया है न उसे को बैक फोल्ड फोल्ड करने में आसान हो जाता है कि मार्किंग मिल जाता है तो इजली फोल्ड हो जाता है तो फ्रेंड फोल्ड इजी भी रहता है करने के लिए तो पहला front fold किया है अब यह पार्ट को भी ऐसे करना है पहला front fold कीजिए इतना लीजिए आप या तक front fold कीजिए पहला अब इसे आपको back fold करना है उसी को पहला marking proper कीजिए ऐसे क्रेज कीजिए ऐसे थम से कीजिए अब इसको गुमाई ही आप इस तरह से यह हो गया अपना वर के बैकक फोटी म्म में यह वो गया लिया फेज और ये बोड से अभी आपको पैल आप्सा आल करना है। कि दो टेल फेला फ्रेंट फोल किजिए ऐसे टेल फ्रेंड की आ यह face, यह body, यह tail, हमें-हमें sketch pin लेना है, या marker pin लेना है, उसके आखे बनाना है, तो यहाँ पर मैं आखे बना रहा हूँ, यह उसका नाख, आके, और यह हमारा sitting dog है, जो अपनी master की राह देख रहा है, sitting dog.